नगर निगम करमचारी पर तीन महीने बीट जाने के बाद भी एनोसी ना देने का आरोप लगे हैं यहां आरोप मंडी जिला फुटबॉल एस्सोशेशन के द्वारा लगाए गए हैं एस्सोशेशन के पदादिकारियों का कहना है कि वेजिला में एक और एस्सोशेशन का गठन करने जा रही हैं जिसके लिए सभी उपमंडल अदिकारियों से एनोसी मिल गई है श्कुर्वार को association के पता दिकारी नगर निगम अंडी की महापौर दिपाली जश्वाल से मिले और उक्तव विशय के बारे में अभगत करवाया association के पता दिकारीों ने नगरनिगम की महापौर से मांग की है कि उन्ने जल्द ही NOC प्रतान की जाए और उनके साथ हुए दुर्वेवार की जाँच कर उक्त करमचारी के खिलाफ करवा ही की जाए वहीं इस बारे में नगर निगम की महापौर दिपाली जस्वाल से बात की गई तो उन्होंने कहा कि एसोशेशन को दो दिन के भीतर अनोसी प्रदान की जाएगी हमने अपनी नई आसोशेशन बनाने का एक कारे शुरू किया था सप्पंबर माह में जिसे तु हमने सारी अपने जो फॉर्मेल्टिस की वो पूरी की रिजिस्टेशन का कारे पूरा किया हमने दस SGM के माध्यम से अनोसी भी प्राप्त हो चुकी है उस उपरांथ हमें पता लगता है कि एक मुंसीपल कॉर्पोरेशन की अनोसी भी हमें लेनी थी जिसे तु हमने 27 अक्तूबर 2021 को यहाँ पे एक पत्र सौपा जिसमें हमने अनोसी की मांग रखी उस उपरांथ पिछले तेन महिने में हम यहाँ पे लगातार पार्षदों से मिलते रहे श्ताफ करमचारी से मिलते रहे और उनके द्वारा हमें कहा गया कि आपकी एनोसी जो है वो बना दी गई है और बहुत जल्द बहुत जल्द जो है आपको एडियम सरके साइन करवाने के बाद आपको इशू कर दी जाएगी प्रन्तु पिछले कल शाम को सड़े चार बजे के करीब हमें यहाँ पे करमचारी के थूँ कॉल आता है और कॉल पर हमें बोलते हैं कि आपका यह यह एक फोर्मियल्टी जल्म करवाने के लिए उनके पास जाते हैं प्रन्तु उनके दूवारा वो कागज ले लिए जाते हैं और हमने उनको सिरफ एक मांग रखी कि इन कागजों को लेने एक रिसीविंग दे दी जाए कि आप इस क्रिप्या करके आप कल आएं जब हमने थोड़ी सी बात उनके साथ और की तो उस इसे में वो बत्मीजी करने पर हमारे साथ उचागर हो गए जिसमें उन्होंने तू तड़ा करके हमारे साथ बात की और वहां से हमें कहा कि आप निकल जाएं मैं ये कारें नहीं करूंगा जो आप कर सकते हैं वो कर लीजिए आज उसी कंप्लेंट को लेकर उसी को लेकर हम एक मैं के पास गये थे जिसमें हमने उनको कुलदीब जी की कंप्लेंट सौंपी और एक ग्यापन सौंपा की आज फिर से इस रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस को जन्नल आउस में लाया जाए और ज